Hello student, today we are discuss about chapter number 8 primary activities essay type question. Question number 16 Describe the main type of agriculture in the world. आज हम जो अध्याय आठ है प्राथमिक क्रियाएँ उसके निबंधात्मक प्रश्न हम पढ़ेंगे जिसमें सबसे पहले हम जो प्रश्न देख रहे हैं उसमें है विश्व की मुख्य कृषि प्रकारों का वर्णन कीजिए, यानी कि जो type of agriculture in the world, यानी कि विश्व में किस किस प्रकार की कृषि की जाती है उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। So start. Agriculture has an important place among primary economic activities, यानी कि कृषि का प्राथमिक स्तर की आर्थिक क्रियाओं में एक महत्वपूर्ण स्थान है। जैसा कि हमने देखा था कि जो प्राइमरी एक्टिविटी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं उनको तीन पार्ट में डिवाइड किया जाता है, primary activities and secondary activities and tertiary activities. Primary activities related to direct by nature. Agriculture is a most important primary activities. This is the most prevalent occupation. ज़्यादातर हम देखते हैं सबसे प्रचलित और जो एशियन टाइम यानी कि जो प्राचीन काल से जो ऑक्यूपेशन यानी कि व्यवसाय चला आ रहा है उसमें हम एग्रीकल्चर को सबसे ऊपर मानते हैं। जैसा कि हम देखते हैं कि जो वर्ल्ड है, वर्ल्ड में अगर हम देखें तो ऑक्यूपेशन के लेवल पर अगर अपन देखें तो प्राइमरी सेक्टर में सबसे ज़्यादा लोग लगे हुए होते हैं। ठीक इसी प्रकार से अगर इंडिया की हाँ, इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया में भी मोर देन फिफ्टी परसेंट जो पीपल है वो एग्रीकल्चर ऑक्यूपेशन में ही इन्वॉल्व हैं। Agriculture which is the primary source of food in the world supply seventy one percent of food need. यानी कि अगर हम देखें तो विश्व में जो भोजन है यानी कि जो फूड है यानी कि भोजन की उपलब्धता के लिए जो लगभग इकहत्तर प्रतिशत जो है वो एग्रीकल्चर से ही हमें प्राप्त होता है। According to the variety physical, social and economic condition there are different types of agriculture of world. अगर हम देखें तो जो भौगोलिक, सामाजिक और आर्थिक दशाओं के आधार पर जो एग्रीकल्चर है उसकी अलग-अलग प्रकारों में उसे विभाजित किया गया है। सबसे पहले आती है, जैसे हम सबसे पहले अगर हम डिस्कस करेंगे तो वो डिस्कस करेंगे शिफ्टिंग एग्रीकल्चर यानी कि स्थानांतरित कृषि। सबसे पहले हम शिफ्टिंग एग्रीकल्चर के बारे में डिस्कस करेंगे।
Shifting agriculture, it is a ancient form of agriculture. यह कृषि का सबसे प्राचीन तरीकों में से एक है। It is a form of agriculture use expectly is tropical Africa. यानी कि अगर हम देखें तो यह कृषि मोस्टली जो ट्रॉपिकल एरियाज़ होते हैं, स्पेशली जो अफ्रीका है, उन उन ट्रॉपिकल एरियाज़ में इस तरीके की जो एग्रीकल्चर है, शिफ्टिंग एग्रीकल्चर हमें आज भी देखने को मिलती है। In which an area of land is cleared of vegetation and cultivate from a few years and then abandoned from a new area until is fertilized is naturally restores. यानी कि इसमें, इसके अंदर हम देखें तो इसके अंदर जो एक जो लैंड है यानी कि जो भूमि होती है उसे वेजिटेशन यानी कि उसके ऊपर जो पेड़ पौधे होते हैं उसे साफ़ करके और वहाँ कृषि की जाती है। ऐसा कुछ साल तक वहाँ पे कृषि की जाती है, उसके बाद उस एरिया को चेंज कर देते हैं और उस एरिया पर दोबारा से कृषि कुछ सालों बाद की जाती है, जिससे कि उसकी जो लैंड है, लैंड की जो फर्टिलाइट यूटि फर्टिलाइट एबिलिटी है वो डेवलप हो सके, नेचुरली रिस्टोर हो सके। तो जो शिफ्टिंग एग्रीकल्चर है उसके अंदर एक लैंड पर जितने भी जो वेजिटेशंस होते हैं उनको क्लियर करके और वहाँ कल्टीवेट यानी कि वहाँ पे फसल को उत्पादित किया जाता है। कुछ समय तक उस लैंड का यूज़ किया जाता है, उसके बाद जो लैंड है लैंड को चेंज कर दिया जाता है और कुछ समय बाद दोबारा से जब तक उस लैंड की जो लैंड फर्टिलाइज यानी कि जो सॉइल फर्टिलाइट नहीं नेचुरली रिस्टोर हो जाती है, उसके बाद उसका इस्तेमाल करते हैं। The second is primitive permanent agriculture. It means जो इसके अंदर हम देखें आदिम स्थानीय कृषि इसको कहते हैं। Gradually shifting agriculture took the form of permanent cultivation and become primitive permanent agriculture. धीरे धीरे हम जो देखते हैं जो स्थानांतरित कृषि जो थी, जैसे कि हमने ऊपर पढ़ा जो शिफ्टिंग एग्रीकल्चर थी वो परमानेंट यानी स्थायी रूप उसने लेने लग गया, यानी कि जब लोग हैं वो स्थायी रूप से एक जगह पर ही कृषि करने लगे तो उसे हम प्रिमेटिव परमानेंट एग्रीकल्चर के नाम से जानते हैं। Third type of agriculture is subsistence agriculture. This type of agriculture is a base of employment, यानी कि ज़्यादातर हम देखें तो ये इस टाइप का जो एग्रीकल्चर होता है, सब्सटेंस एग्रीकल्चर जो होता है, वो एम्प्लॉयमेंट यानी कि रोज़गार का आधार माना जाता है। By this type of agriculture many form of human need are fulfils, यानी कि इसके द्वारा जो मनुष्य है वो अपनी अपने भोजन की आवश्यकताओं के साथ साथ जो अन्य जो लोग हैं उनकी, उनके भोजन की आवश्यकताओं को भी पूरा करता। तो जब मनुष्य अपने भोजन की आवश्यकताओं को पूरा करने के साथ साथ अन्य लोगों की आवश्यकताओं को भी पूरा करने लगा तो इस तरीके की जो कृषि थी, इस तरीके का जो एग्रीकल्चर था, उसे सब्सटेंस एग्रीकल्चर यानी कि जीवन निर्वाह कृषि के नाम से जाना जाता है। This agriculture is divided into two parts. इसे दो भागों में विभाजित किया जाता है। Rice dominate subsistence agriculture and second is without rice subsistence agriculture. First we are discuss about rice dominate subsistence agriculture. Rice is the main crop grow in this type of agriculture. जो राइस है यानी कि जो चावल है, चावल इस प्रकार की जो कृषि है उसमें सबसे महत्व उगाई जाने वाली सबसे महत्वपूर्ण जो फसल के रूप में देखी जाती है। In this agriculture per unit production is more but per farmer production is low. इसमें हम देखते हैं कि जो पर यूनिट यानी कि एक इकाई का उत्पादन तो अधिक होता है, बट जो पर फार्मर प्रोडक्शन इसमें हमें कम देखने को मिलता है। Field are small due to family size. इसका कारण ये है कि इसमें जो कृषक होता है, जो किसान होता है, वो अपनी छोटी सी ज़मीन पर पूरी फैमिली के साथ इसमें कृषि करता है, इसलिए पर फार्मर प्रोडक्शन इसमें हमें कम देखने को मिलता है। The second type of subsistence agriculture is without rice subsistence agriculture. In this type of agriculture is done in monsoon Asia. Wheat, barley and millet are major crop growing inside inside instead of rice. इस तरीके की जो चावल रहित गहन जीवन कृषि निर्वाह जो कृषि है उसमें मानसूनी एशिया, एशिया के अनेक भागों में भौगोलिक कारणों की प्रतिकूलता के चलते राइस के स्थान पर गेहूं, जौ, ज्वार और बाजरे को बोया जाता है। मतलब जो फिजिकल कंडीशंस होती हैं एशिया में, मोस्टली जो पार्ट ऑफ एशिया में जो फिजिकल कंडीशन होती हैं उस राइस के सूटेबल नहीं होती हैं, इसलिए उसमें राइस के स्थान पर जो अदर जो क्रॉप्स हैं जिसमें गेहूं, जौ, ज्वार, बाजरा आदि को बोया जाता है, उसे हम विदाउट राइस सब्सटेंस एग्रीकल्चर कहते हैं।